हेलो पेरेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे channel baby and mom lifestyle में। हम सब इंसान सिर्फ और सिर्फ अपनी आदतों से मजबूर होते हैं, वरना सही और गलत की पहचान तो हम सबको होती है। चलिए तो इसी विचार के साथ आज के टॉपिक पर बात करते हैं कि बच्चों को काबिल कैसे बनाया जाए।
फ्रेंड्स
फ्रेंड्स, हम सब पेरेंट्स यही चाहते हैं कि हमारा बच्चा एक अच्छा इंसान बने और वो अपनी लाइफ में सफल हो, माँ बाप का नाम रोशन करे।
और
लेकिन सफल होने के लिए और अच्छा इंसान बनने के लिए अच्छी आदतों का होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कि आप अपने बच्चों में अच्छी आदतें, good habits कैसे लेकर आएँ, आदतें कौन सी होती हैं।
और वो
इसमें से फर्स्ट है डिसिप्लिन। डिसिप्लिन में बच्चों को होना ही चाहिए, क्योंकि सफलता की चाबी है अनुशासन। जो भी व्यक्ति सफल हुआ है वो अनुशासित ज़रूर है। तो फ्रेंड्स, अब ये डिसिप्लिन सिखाएगा कौन? ये सिखाएंगे हम पेरेंट्स। ये हमारी और हम सब पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने बच्चे को डिसिप्लिन सिखाएं। लेकिन फ्रेंड्स, डिसिप्लिन सिखाने का मतलब ये नहीं होता है कि हम अपने बच्चे को गलत काम करता हुआ देखें तो उसको एक बार मना करें, अगर वो नहीं मान रहा है तो उसको मार पीट दें। ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। हमें क्या करना है, उसकी हैबिट्स को चेंज करना है। और हैबिट तभी चेंज होती है जब वो धीरे धीरे रूटीन में आती है।
तो
आप अपने बच्चे का अभी से एक डेली रूटीन चार्ट बना दीजिए। उसे कब उठना है, कब सोना है, कब खाना है, पीना है, कब खेलना है, हर चीज़ का वो टाइम बना दीजिए जब उसको जो काम करना है।
और
ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि कभी भी उठ गए, कभी भी सो गए, कभी भी खा लिया, कभी भी खेल लिया, कभी भी कोई काम कर लिया।
मिला
कि एक बात समझिए कि जो बच्चे डिसिप्लिन होते हैं उनको अपनी लाइफ में प्रॉब्लम कम फेस करनी पड़ती है और वो सफल होते हैं।
और
इसके जस्ट अपोजिट जो बच्चे डिसिप्लिन नहीं होते हैं उन्हें अपनी लाइफ में ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं, क्योंकि वो स्कूल में जैसे डिसिप्लिन नहीं है, इसके बाद कॉलेज में भी नहीं होंगे, आगे आने वाली लाइफ में भी वो डिसिप्लिन नहीं होंगे, तो अल्टीमेटली उनकी लाइफ में फेलियर बढ़ते चले जाते हैं और वो कभी सफल नहीं हो पाते। तो आज से ही आप अपने बच्चों को डिसिप्लिन ज़रूर सिखाइए, फिर वो आपका बच्चा कितना भी छोटा हो, आप अपने बच्चे को एक साल का जब बच्चा हो जाता है ना, तब से डिसिप्लिन सिखाना स्टार्ट कर, यानी कि उनके अंदर अच्छी आदतें डालना स्टार्ट कर सकते हैं।
सकते हैं।
अभी से उन्हें बता सकते हैं कि आपको कब क्या करना है या उनके लिए कौन सा टाइम राइट टाइम है।
सेकंड
चीज़ है कि कई पेरेंट्स ये बोलते हैं कि हमारे बच्चे हमारी तो सुनते ही नहीं, इसमें हमारी गलती है, क्योंकि हम जब अपने बच्चों की बात नहीं सुनते हैं तो बच्चे भी हमारी बात नहीं सुनते हैं।
तो इस
तो हमें क्या करना है, अपने बच्चों के साथ में कुछ बातें करनी है, उन्हें स्टोरी सुनाइए, अच्छी अच्छी स्टोरी जिनसे वो कुछ सीख सके।
और
अगर आप उन, उन्हें कोई स्टोरी सुना रही हैं तो लास्ट में मोरल ज़रूर उनको समझाइए, ताकि बच्चा उस बात को समझे कि आपने उन्हें क्या अच्छा और क्या बुरा समझाने की कोशिश की है।
ओके फ्रेंड्स, जब आप उनसे बात करेंगे, इस तरीके से स्टोरी सुनाएंगे तो बच्चों में सुनने की जो क्षमता होती है वो बढ़ेगी। एक बात आप अच्छे से समझ लीजिए कि बच्चों को समझने के लिए सिर्फ किताबों की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि उनको अपने तरीके से सोचने और समझने की भी ज़रूरत होती है। क्योंकि अगर वो सोचने और समझने की ताकत नहीं रखेंगे तो लाइफ में सफल नहीं हो पाएंगे। और अच्छे से सोचने समझने के लिए ज़रूरी है बच्चे को सुनने की आदत हो, इसलिए अपने बच्चों में लिसनिंग हैबिट्स ज़रूर डालिए। थर्ड हैबिट है कम्युनिकेशन स्किल। फ्रेंड्स, हमारे बच्चे अगर डिबेट में पार्टिसिपेट कर देते हैं और वो फर्स्ट प्राइज़ भी जीत लेते हैं तो हम पेरेंट्स ये सोचते हैं कि हमारे बच्चों में कम्युनिकेशन की अच्छी आदत है, लेकिन ऐसा बिल्कुल गलत है।
है।
कम्युनिकेशन का मतलब होता है विचारों का आदान प्रदान करना। देखिए, जब आपका बच्चा बातों को सुनता है, समझता है और उसी के अकॉर्डिंग वो रिस्पॉन्ड करता है, तब इसे आप कह सकते हैं प्रॉपर कम्युनिकेशन स्किल।
है।
सिंपल सी समझने वाली बात ये है कि जिस बच्चे की कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होगी वो पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसके लिए आपको अपने बच्चे से बात करनी होगी। जब आप अपने बच्चे से बात करेंगे तो वो आपकी बातों को सुनेगा, समझेगा और इसके बाद रिस्पॉन्स करेगा। ऐसे ही उसकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होगी जब आपके विचारों का आदान प्रदान होगा। अगर आपको कोई बात अच्छी लगती है उसकी तो आप उसको इनकरेज करिए, और अगर अच्छी नहीं लगती है तो वहाँ पर आप उसको समझा सकते हैं कि बेटा ऐसे नहीं ऐसे बोलते हैं। ओके, इससे क्या होगा,
इससे एक और चीज़ का बेनिफिट मिलेगा आपको, वो गुड हैबिट और बैड हैबिट्स में डिफरेंस भी समझ पाएगा।
नंबर फोर है मैनर्स यानी कि तमीज़। फ्रेंड्स, एक बहुत पुरानी कहावत है, बिना मैनर्स के इंसान वैसे ही होता है जैसे बिना खुशबू के फूल। कहने का तात्पर्य ये है कि फूल अगर अट्रैक्टिव है, दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, तो लोग उसको पसंद करेंगे, लेकिन अगर उसमें खुशबू नहीं है तो उसको अपने पास रखना पसंद नहीं करते हैं। उसी तरह इंसानों में है, अगर आप देखने में बहुत सुंदर लगते हैं, अट्रैक्टिव लगते हैं, लेकिन अगर आप में मैनर्स नहीं हैं तो आपको लोग पसंद नहीं करेंगे।
तो हमें
हमें अपने बच्चों को मैनर्स ज़रूर सिखाने चाहिए। और ये कैसे आएंगे, स्टार्टिंग की जो मैंने थ्री हैबिट्स बताई हुई हैं वो अगर आप अपने बच्चों को सिखा पाएँ और वो अगर आ गई तो मैनर्स तो ऑटोमेटिक ही आ जाएंगे।
लास्ट और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आप अपने बच्चों को ज़रूर सिखाइए और बच्चों में होनी ही होनी चाहिए, वो है हाई मोरल वैल्यूज़।
जिस बच्चे की जितनी ज़्यादा हाई मोरल वैल्यूज़ होंगी वो बच्चा उतना ही ज़्यादा करेक्टर वाइज और अंदर से पावरफुल होगा।
फ्रेंड्स,
मोरल वैल्यूज़ में बहुत सारी चीज़ आती हैं, बच्चे के चरित्र पूरा का पूरा डिपेंड करता है।
और ये उसको कैसे सुधारना है वो आप पर डिपेंड करता है। बच्चों को सिखाइए, केयरिंग और शेयरिंग सिखाइए, बच्चों की दूसरों की हेल्प करना सिखाइए, बच्चों को उनके आसपास सफाई रखना, परिवार के महत्व को समझाइए, बच्चों को सही और गलत में फ़र्क करना सिखाइए, अपने से बड़ों की रिस्पेक्ट करना सिखाइए, किसी का दिल मत दुखाने दीजिए।
बच्चों
और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अपने बच्चों को किसी भी चीज़ पर फोकस कैसे करना है ये सिखाइए।
अप
सो आई होप पेरेंट्स ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।
देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।